दोस्तो वी सिंग, फ्री सिंग और जी सिंग का नाम तो आपने भी सुना होगा अलाकि इसके प्रीवियस वीडियो गेमिंग वासा नॉर्मा मोनीटर में भी मैंने इन दोनों वर्ट्स का यूज किया था और आज की इस वीडियो में आपको बताने वाला हूँ वी सिंग, फ्री सिंग और जी सिंग के बारे में तो वीडियो को लास्ट टक जोग देखेगा और हाँ अगर आप मेरे इस चैनल पर नहीं हो तो प्लीज चैनल को सब्सक्राइब कर देजेगा चलिए वीडियो को स्टार्ट करते हैं दोस्तो गेम खेलते टाइम, स्क्रीन टेरिंग के प्रॉब्लम हमें बहुत बार फेस कहने को मिलती है जब भी हम कोई सूटिंग वाला गेम या मोसन वाला गेम खेलते हैं या जब भी कोई हम high frame rate पे game खेलते तो हमें screen tearing की problem face करने को मिलती है अब ये screen tearing की problem होती कैसे है जब graphic card monitor की और card से ज़्यादा frame rate produce करता है तो उससे monitor में frame rate उपर नीचे होते है जिससे हमें screen में एक mismatch देखने को मिलता है और उससे screen भी से divide हो जाती है अब इस screen tearing से बचने के लिए हमें v-sync का option देखने को मिलता है अब v-sync का काम क्या होता है v-sync का option on करने के बाद हम जब भी कोई high fps पर game केलते हैं तो v-sync हमारे graphic card से निकलने वाले frame rate को monitor के frame rate के साथ मिला देता है अब जैसे हमारा monitor 60 hertz का है तो v-sync हमारे graphic card से निकलने वाले frame rate के source को कम करके 60 fps जितनी कर देगा जिससे हमें किसी भी game में 60 fps से ज़्यादा देखने को नहीं मिलेगा अब जब graphic card की output source और monitor की input source दोनों same frame rate पर चलेंगे मतलब जब दोनों 60 fps पर run करेंगे तो हमें इससे screen tearing के problem face करने को नहीं मिलेगी अब v-sync के option की एक disadvantage ये भी है कुछ games जो के high fps produce करते हैं v-sync का option on करने के बाद उसके fps टो reduce हो जाएंगे पर उसके input lag पे ज़्यादा जोर पड़ेगा जिसकी वज़ा से उसका input lag बढ़े जाएगा जिससे के हमें shooting वाले games में थोड़ी delay देखनों को मिलेगी और games की थोड़ी सी performance भी low हो जाएगी अब इस problem को दूर करने के लिए AMD वालों ने FreeSync और NVIDIA वालों ने G-Sync जैसे technology को launch किया अब ये दोनों ही technology ना कोई hardware है ना कोई software जो हमें market से अलग से बाय करने पड़ेगी दोनों ही technology सेम हैं बस नाम अलग-अलग है जो AMD के graphic card यूज करते हैं वो FreeSync जैसे technology को यूज करेंगे और जो NVIDIA का graphic card यूज करते हैं वो G-Sync जैसे technology को यूज करेंगे अब ये technology हमें monitor में inbuilt देखनों को मिलती है monitor के अंदर एक chip होती है जो कि इसी technology की होती है इन monitors को हम gaming monitor भी कहते हैं अब FreeSync और G-Sync के option से होता ये है जितना frame rate हमारा graphic card produce करेगा उतना ही frame rate हमारे monitor में display होगा जिससे कि हमें screen पे screen tearing और mismatch जैसी problem face करने को नहीं मिलेगी और जब भी हम कोई game 60 fps के उपर run करेंगे तो उसका display हमें बहुती smooth देखनों को मिलेगा अब ये technology बहुती costly होती है इस technology के gaming monitor हमें market बहुती costly देखनों को मिलते हैं जो gamers होते हैं जिनका कामी gaming है वो इस technology को prefer करते हैं I hope आपको ये मेरी वीडियो अच्छे लगी हो तो please वीडियो को like कर देजेगा Thank you